आज गूगल हम लोग को धमकी दे रहा है, जाए अमेज़न बेचे तनी चाइना में, इसका सबसे खतरनाक जहाज़ कौन है? कॉपी मार मार दिया उसका कॉपी, यूएनओ में केस करने जाए, कहा कि वहां व्हाट्सएप नहीं चलता है, वहां यूट्यूब नहीं चलेगा। चाइना से हमें सीखने की। अभी रूस की मुद्रा कोई ले रहा है? अमेरिका क्या कर दिया, प्रतिबंध लगा दिया। अब रूस, अब जाइए रूस का पैसा देने, कहेगा ना रूस का नहीं लेंगे, और तनी बोल दीजिए हम डॉलर में नहीं लेंगे, अमेरिका का डॉलर में मना कर दिया। अच्छा रुको, अगर भारत का देगा ना डॉलर में नहीं लेंगे, अच्छा रुको, म्यांमार के थ्रू नक्सलियों को हथियार पहुंचाना चालू करेगा, नेपाल के थ्रू झारखंड में हथियार पहुंचाना चालू करेगा, पाकिस्तान के थ्रू आतंकवाद चालू करेगा, और हमसे दस गुना शक्तिशाली हथियार किसको दे देगा? पाकिस्तान को दे देगा। करो तनी डॉलर छोड़ो, यूज कर पाएंगे नहीं। यही रसिया नहीं कर पाता है, रसिया यही नहीं करता। चाइना का तो हम अपना युआन यूज करेंगे, हम अपना युआन यूज करेंगे। यहाँ पे चाइना के खिलाफ भी क्या कर पाएंगे लोग? यहाँ पे चाइना शक्तिशाली ढंग से लड़ रहा है, वहां पे अमेरिका से बहुत टक्कर दे रहा है शक्तिशाली। चाइना कह रहा है कि तुम हमारा, तुम मना करोगे, एक काम करो, इसका सबसे खतरनाक जहाज कौन है? एफ थर्टी फाइव, कॉपी मार मार दिया उसका कॉपी, उसका कॉपी मार दिया अमेरिका। अब चीन पगला गया, चीन गया डब्ल्यूटीओ में, यूएनओ में केस करने चल गया। ये चाइना अमेरिका यूएनओ में केस करने जाए, कहा कि तो इंटरनेशनल कोर्ट के जज का वैल्यू फूटल लालटेन है सब। इनके कोर्ट का वैल्यू मतलब होगा कि फिर यूएनओ में आएगा सुरक्षा परिषद में कि हाँ इसको अप्लाई किया जाए, इनका कोर्ट का डिसीजन सही है। तो कोर्ट का डिसीजन सही है, कॉपी मार रहे थे, चाइना ने मार दिया बीटो, हम सहमत नहीं है कोर्ट से, मुंह लजा गया यहाँ पे। अमेरिका बना रहे थे व्हाट्सअप, कहा कि बाहर में गया व्हाट्सअप, वी चैट, हम लोग बात करें वी चैट, वहां व्हाट्सअप नहीं चलता है, वहां क्या चलता है? वी चैट। वहां यूट्यूब नहीं चलेगा, गूगल क्रोम नहीं चलेगा, फेसबुक नहीं चलेगा, ट्विटर नहीं चलेगा। लड़ो अमेरिका से, लो जाओ चाइना से लड़ो। आप तब तक चाइना का विरोध कर लीजिए। देखिए हमारा चाइना से बस एक दुश्मनी है कि हमारा वो जमीन कब्जा किया हुआ, हमारा जमीन कब्जा हुआ। अगर उस जमीन कब्जा वाले चीज को अगर हम वापस ले आ देते ना, तो चाइना से हमें सीखने की बहुत कुछ जरूरत है। उसका आधी से ज्यादा एरिया पहाड़ है, जो बचा हुआ है मरुस्थल है, एशिया का मरीज कहा जाता था। उस इंसान ने अपने देश के डिसिप्लिन इतना ढाला गया, देश के लोग दूसरा यूज ही नहीं कर सकते। तनी बोले कुछ कर सकते हैं लोग? नहीं? आज गूगल हम लोग को धमकी दे रहा है, जाए अमेज़न बेचे तनी चाइना में, हमको तीस परसेंट चाहिए, चल जाए, नहीं लेगा लोग यहाँ पे। हम लोग जैसे हमारा ही, हमारे पास अगर हमारे तीन महीना से गवर्नमेंट ने लटका के रखा है, तीन महीना अगर हम अमेज़न पे बेचते हैं तो कम से कम एक लाख से ज्यादा किताबें बिक जाती। अगर एक किताब पे हमको एक रुपया भी प्रॉफिट मिलता तो अब तक कितना प्रॉफिट मिल गया रहता है? एक लाख। हमको नहीं चाहिए, जिस दिन जाएगा हमारे अपने से, अपने साइड से जाएगा, लॉस ही सही, हमें लॉस हो जाए तुमको फायदा होने नहीं देंगे।
नहीं समझे? हो गया। ये चाइना के, ये मेंटेलिटी चाइना के बच्चा बच्चा में है।